अभी बजगें रात के साड़े बारा, बहुत ही मुश्किल सफर, दो जगा पे हमें कैम्पिंग कैंसल करना पड़ा अब आप लोगे कीन नहीं करेंगे, ठंड कितनी है और अगर ज्यादा बारिश होगी न, फिर हमें बाहर निकल के नजर देनी पड़ेगी नहीं, नहीं, आराम से, आराम से, आराम से भाई असलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब, आज है 17 फेब 2024 और एक सफर की शुरुआत करते हैं, सफर थोड़ा सा कठिन है, थोड़ा सा लंबा है, टोपी थोड़ी से बड़ी है बट हम बढ़ते हैं आगे की और मैं दिखाऊंगा आप सब को, खाली हमें electric blanket पैक करनी है, वो हमने कर दिया, बाकी सब सामान जो है, वो गाड़ी में है यूसमर्ग में भी हमने camping किया था, बट वो complete नहीं हो पाया, कुछ चीज़े off camera होती है, सब कुछ हम on camera नहीं दिखा सकते हैं, वहां से हम सीधा बड़े थे आगे की और आज हमारा और एक सफर है, आज हमें camping करनी ही करनी है, चाहे कुछ भी हो जाए, बिसमिल्ला, और आज हमारे साथ यासर भी है, यहीं से आपको हलकी सी परफ देखने को मिलेगी, और गने जंगल, इन्हीं जंगलों के बीचो बीच हमें आज कैंप करना है, वह यह ज्यादा स्टीप है भाई, नहीं आएगी, क्या, इधर खड़ा है और क्या, काड़ी पूरा भाग रही है, और कंदे तरीके से भाग रही है, यहीं पर हमें आल्मोस्ट, टाइम तो यहीं पर बीच गया, अंदेरे में जंगल में पहुंच आएंगे, इस नोट लाइक हम जंगल में पहुंच रहे हैं और वहाँ पर ग्रास वगएर हम काट रहे हैं, यह थोड़ा छोटा सा रोड है, इस पर काम नहीं किया गया है अभी तक, लेकिन इस पर काम होगा, यह कहां तक यह रोड है बाई, यहां पर इतना सलोब है ना, मुझे लग रहा था मैं इस में गया, दो तीन बार, यहां तक हमारा टायर आ गया, थोड़ी सी स्पेस रह गई थी नहीं तो मैं इधर होता अभी नीचे, यह बहुत गहरा है, आपको लग रहा है कैमरा में कि यह एजी है, दूसरी लोकेशन प यहां पूरा अंदर आगये, कहां से आगया? है, टावल है यहां भी है की जlब यह होता है स्थिंट पर मेरी सीट तो पूरा भर के च़्ोन है। हमारा कुछ है आथा अथा इसमें हारा है когда निश्या में बिसमें में लाइता हो अगुद का मेरा कुरी क्षी मेरे प quecraft ए ह देखो हमें स्टार्ट करने की जुरत भी नहीं है तो मैं के कर सकता हूं यह पीछे जा रही है अभी हम बढ़ रहे हैं और एक लोकेशन की और मेरी हालत पहले से यहां पे खराब होगी कीचड़ पूरा काड़ी में कपड़ों पे ब्लेंकेट्स पे बिसमिल्ला करते हैं अभी दूसरा पहार क्रॉस करके और एक लोकेशन पर जाना है यहां पे जड़ा हमारी गाड़ी रहेगी क्योंकि यहां से आगे जाना मौत के करीब जाना करीब नहीं मौत के साथ लगना अभी अंधेरा भी होगा हमारी लोकेशन होने को है अभी नहीं हो गया पूरा हमारी लोकेशन रहेगी यह यहां पर टैंट हम देंगे यहां से पूरा जंगल और हमारे इस साइड जो है लेक है थोड़ा सा नजारा में दिखाऊंगा इसके बाद में आगे जाके आपको अच्छे से नजारा दिखाऊंगा में नहीं समझनी आ रहा है अंधेरा कहां से हो गया हम तो अच्छे टाइंपर निखले थे घर से बट जो हमारा असलमें लोकेशन था जह से पहले वहां पर टाइम लगा हमें बदकस्मती से न हमें यहां पर भी कैंपिंग कैंसल करना पड़ा अभी बच गये हैं रात के साड़े आठ और हमें इस लोकेशन से निकलना पड़ा सब कुछ हम नहीं बोल सकते हैं क्यों निकलना पड़ा रीजन्स क्या है बट नहीं कर सकते हैं यहां पर कैंपिंग अभी हम हार तो नहीं मानेंगे अभी और एक लोकेशन पर जाएंगे और पहाडों के बीचों भी जाएंगे वहां पर कैंपिंग करेंगे मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला है कि अगर कुछ भी हो जाए हमें तो कैम्पिंग करनी है बाई साब अभी हम निकल रहे हैं इस लोकेशन से फटा फट और हम बढ़ रहे हैं आगे की और अभी थोड़ा सा अगे बढ़ना यहां से अराम से बहां से अराम से बहां से क्या लग रहा है कहां पर आए अब रहने हैं मुझे लग रहा है बारिश हो रही है याल किसे इधर हम टैंट लगाएंगे यहां पर गाड़ी हमारी यहीं पर रहेगी नहीं पानी नहीं आएगा फुल वाटर्प्रूफ है अब अगया अब अब अच्छी खासी है हल्किसी बारिश मुझे लग रही है कि आए अब आले आमारा टैंट स्टान ओगया गाड़ी की एक लाइट बंग करते हैं अब आप लोग एक इन नहीं करेंगे ठंड कितनी है रात के बजगें दस और सबसे बड़ी बात अभी में टास्क बाकी है मेरे कान जम गए मेरी नाग जम गए ठंड से गाड़ी की लाइट तो बंद कर दो बैटरी डाउन हो जाएगे कैंपिंग में तो आग is most important क्योंकि जानवर आएगा रात को एंड आग देखते ही वो बाग जाएगा हाँ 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 चेर भी भाई चेर इस फिल ब्यूटेन क्या है वो ब्यूटेन सारा पांच हो पांच जाँ ह sett क्योंकडर रामना रागा आछिंगंगा को कि बाभ बश्सक्षड़गर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व ग्याžंक thor के लिएक साथ खरिद कर दो िए मेर साथ प्याओ जो यह एवरिधिंग तरह ने यह डाला है इसमें थोड़ा है इसी से मिक्स हो गए डाल दो काड अदर नमक है उसमें डाल दानमक बताना किट हाथ ले हाथ से बता चिंग बाई इतना कुछ सहने के बाद अब इस जगा पर चिंग अधर दो किया हो जाएगा गर में बैठेगा सो जाएगा अभी इस जगा पर ओऊ-ऊ-ऊ-ऊ-ऊ-फॉरा त्राल दिख रहा इह तर से ऐसा समझे आप अपनलो पकड़ इसो नीचे करना इस बाद में डालेंगे हम इस से निकालती है प्राश रहे पूरा करना बन और निकाल गड़ी डाव हाँ वो फिर उपर से करेंगे ना अलग से वो बताओंगे मैं वो कैसे करेंगे रूप काटना नहीं दूप अगर मैं अकेले होता तो मैं मैंगी या नूडल्स या कुछ और बना के सो जाता क्योंकि इस सब चीज के लिए ना टाइम नहीं मिलता है या सिर्फ जब दोस साथ होते हैं तब ही ये सब चीज़े होती है बिसमिल्ला काटना नहीं इसको मगर टाइमली पलटना है इसको थोड़ा हैंडल कर ले मैं इदर से चारू तरफ नजर देखे आतों बिसमिल्ला ये है हमारे चारू तरफ महौल कुछ इस तरह और इन सब चीज़ों में ना मज़ा आता है मुझे परसनली अगर मैं बताओं जंगलों में इतना क्लोज थोड़ा सा थ्रिलिंग हाटबीट इंक्रीस सम्टाइम्स उससे पता लग जाते हैं इनसान को अपनी पहचान इनसान खुद से मिल जाता है अब क्या रोष्ट हो गए क्या से इधर है बड़ा चार को निकाल पड़ा नहीं क्मेशन ड़्ट हुआ थीऊ कि क्या भाई है आई सिपक्ते हैं नहीं माण ओर्थे通 विए लग को बाई कि अ है के नहीं को हुआ है कुई भी जानवर आए ये आपके पास यह है कुलहाड़ी उस पे है उस पर है उस पर है और दूसरा चाकू बड़ा है ना यह है में जीव में रखता हूँ चल चल इसको करना तर चलाए है बस बस JUST किससे जादा नही है किसी ज्यादा नहीं भाई ने ने रिला आप इमेजन कर सकते हैं रात के साड़े बारा पद्द में सो गया होते हैं एक बार इन दो को खाते पर हैं हाँ जी भाई लोग अभी हमने अच्छे से जो है डिनर किया यहां पे थोड़ी सी साफ सफाई करेंगे उसके बाद हम सो जाएंगे आज बहुत मज़ा आएगा और बाहर का नजारा कुछ इस तरह है यासर को मैंने बोला उसमें जो हमें चीज बहुत मज़ा आगया सुबह हम दिखाएंगे कि यहां पे कैसा नजारा है मौर्निंग का व्यूव उमीद करेंगे कि बरफ गिरेगी रात को और हम जो है बरफ में कैम्पिंग करेंगे तो बहुत मज़ा आएगा बिसमिल्ला अंदर गर्मी की बात करेंगे तो उतनी है नही बट ठंड बाहर अच्छी खासी है और टेंट में भी उतनी ठंड है नहीं बाहर का महौल कुछ इस तरह आग वहां पे जलेगी रात बर और हम जो है यहां पे सो जाएंगे अच्छे से तो अभी अच्छी खासी बारिश होगी यह स्टार्ट इसमें बहुत मज़ा आता है फ फिर हमें बाहर निकल के नजर देनी पड़ेगी क्योंकि अंदर तो पानी आएगा नहीं फुल वाटर प्रूफ है I hope कल जब हम उठेंगे ना अभी तो बारिश है कल बरफ होगी बहुत सारी फिर मज़ा आएगा